क्या आप जानते हैं बॉलीवुड अभिनेताओं की उन पत्नियों के बारे में जो पैसों के लिए अपने धोखेबाज पति के साथ रहती हैं? gauri khan. शाहरुख और प्रियंका डॉन की शूटिंग के दौरान करीब आ गए थे, लेकिन गौरी ने बात को आगे ना बढ़ाते हुए शाहरुख को माफ कर दिया। हालांकि बाद में उन्होंने प्रियंका का बॉलीवुड करियर खत्म करने की कोशिश की थी। काजोल। काजोल और अजय देवगन भले ही साथ में खुश दिखते हों, लेकिन इन दोनों के रिश्ते के बीच काफी दिक्कतें भी आई हैं। एक वक्त पर अजय ने इलियाना डिक्रूज और kangna Ranaut के साथ उन्हें चीट किया था, लेकिन बाद में काजोल ने उन्हें माफ कर दिया था। ट्विंकल खन्ना। शादी से पहले अक्षय की प्ले बॉय की इमेज के बारे में सब जानते हैं, लेकिन शादी के बाद भी अक्षय Priyanka Chopra के साथ अफेयर को लेकर काफी चर्चा में रहे हैं, जिसके बाद ट्विंकल ने उन्हें प्रियंका के साथ काम करने के लिए मना कर दिया और माफ भी किया। करिश्मा कपूर। संजय कपूर और प्रिया चटवाल के बीच अफेयर ने करिश्मा और संजय के बीच दूरियां पैदा कर दी थी। हालांकि करिश्मा कपूर ने इस बात को आगे ना बढ़ाकर उन्हें माफ कर दिया था। सुजैन। ऋतिक ने सुजैन के साथ शादीशुदा जिंदगी में कई बार दिल तोड़ा था। वह अपने को-स्टार बारबरा मोरी और कंगना के करीब आ गए थे। सुजैन ने दोनों ही बार इस बात को नजरअंदाज किया था। नीतू कपूर। ऋषि कपूर और जूही चावला और दिव्या भारती के साथ अफेयर की वजह से नीतू कपूर के साथ उनकी शादीशुदा जिंदगी में दरार आने लगी। हालांकि बाद में नीतू कपूर ने उन्हें माफ करते हुए अपने रिश्ते को सुधारने पर ध्यान दिया। पूजा देओल। सनी देओल और डिम्पल कपाड़िया के लव अफेयर हमेशा सुर्खियों में रहे हैं, लेकिन सनी की पत्नी पूजा ने इस बात को ना बढ़ाते हुए इसे नजरअंदाज किया। सुनीता आहूजा। गोविंदा और रानी मुखर्जी के बीच अफेयर की वजह से गोविंदा और उनकी पत्नी सुनीता की शादीशुदा जिंदगी तबाह होने वाली थी। हालांकि बाद में सुनीता ने इस बात को नजरअंदाज करना बेहतर समझा। रीना दत्ता। Amir Khan और उनकी पहली बीवी रीना दत्ता भले ही अब साथ ना हो, लेकिन शादीशुदा रहते हुए भी इनके रिलेशन उतने अच्छे नहीं थे। आमिर का कई एक्ट्रेसेस के साथ अफेयर रह चुका है, जिसके लिए रीना दत्ता ने उन्हें कई बार माफ भी किया था। जया बच्चन। अमिताभ हमेशा से ही अपने लव ट्रायंगल के कारण चर्चा में रहे हैं। यहां तक रेखा के साथ उनके अफेयर के बारे में जया बच्चन को भी खबर थी, लेकिन वह अपने परिवार की वजह से चुप रही।